Hello and welcome to Radiant Academy. मैं Amol Chepe आप सभी का स्वागत करता हूं Radiant Academy के इस नए वीडियो में। The journey of a thousand miles begins with one step. पहली स्टेप बहुत ज़रूरी है और हमने अभी एक पहली स्टेप ली है कल 8 जुलाई को Banking फाउंडेशन बैच शुरू करके। अंडर ग्रेजुएट बच्चे जिनको इंग्लिश, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग और करंट अफेयर्स की बेसिक से तैयारी करनी है, उनके लिए ये पहली स्टेप है। एट्थ ऑफ जुलाई को ये बैच शाम को 4 बजे से 6 बजे तक ऑफलाइन मोड में Radiant Academy में शुरू हो चुकी है। You are all invited to that batch. Let us now start with the actual class. The first word we have today is stellar. Word है stellar. Let us first read the sentence. The Indian team won because of everyone's stellar performance. है ना? The Indian team won because of everyone's stellar performance. Stellar performance का मतलब क्या होगा फिर? बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस, जिसे हम एक्सीलेंट लेवल का परफॉर्मेंस कहेंगे। Excellent performance, that is called stellar performance. तो स्टेलर का एडजेक्टिव, स्टेलर एक एडजेक्टिव हो गया, बराबर है, क्योंकि ये परफॉर्मेंस के बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन दे रहा है। स्टेलर का मतलब क्या होगा? वेरी गुड इन स्टैंडर्ड और क्वालिटी, बेहतरीन जिसको हम कहेंगे, that is stellar, है ना। इसके सिनोनिम्स क्या होगी? Great, super, marvellous, excellent, terrific. जितने भी आप ग्रेटनेस के लिए एडजेक्टिव ले सकते हो वो सारे स्टेलर के लिए लगेंगे। स्टेलर का मतलब ही है बहुत अच्छा, राइट। इसका एंटोनिम क्या होगा? ऑफुल, बहुत ही खराब, पथेटिक, वही मतलब बहुत खराब, राइट। तो स्टेलर का मतलब क्या होगा? बहुत अच्छा, एक्सीलेंट। ठीक है, चले नेक्स्ट वर्ड पे। The next word we have today is manoeuvre. Manoeuvre, अभी देखो मैनूवर के यहाँ पे दो स्पेलिंग्स आपको दिखेंगे। एक तो ये स्पेलिंग है मैनूवर, दूसरा स्पेलिंग है ये M A N E U V E R. ये जो स्पेलिंग है ये अमेरिकन इंग्लिश में यूज होता है, यूएस इंग्लिश में, whereas M A N O E U V R E is used in UK English. तो अगर आप ब्रिटिश इंग्लिश यूज कर रहे हो एग्जाम के लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको एग्जाम क्लियर करनी है तो this spelling should be used. It is very similar to colour, C O L O U R is used in UK English, whereas in US English it is C O L O R. ठीक है, चलो पहले सेंटेंस पढ़ेंगे। She tried to manoeuvre her trolley round people.
She tried to manoeuvre her trolley round people. Manoeuvre मतलब धीरे से ग्लाइड करके आजू बाजू से उसने निकलने की कोशिश की। मनूवर करना मतलब ग्लाइड करते हुए निकलना या स्लाइड करते हुए निकलना, ठीक है। एक्चुअली स्लाइड नहीं करना है, रास्ता निकाल के निकल जाना, ठीक है, दैट इज कॉल्ड मनूवर, रास्ता निकालना, ठीक है। तो इसका सिनोनिम क्या होगा? अ मूवमेंट और सीरीज ऑफ मूव्स, एक ही मूवमेंट या बहुत सारे मूव्स, ऐसा ऐसा निकलना, रिक्वायरिंग स्किल, केयर और स्ट्रेटेजी। तो मनूवर का ये तो बहुत सिंपलिस्टिक मीनिंग हो गया। स्ट्रेटेजी बनाना वगैरह भी, उसको भी हम लोग मनूवर करना बोल सकते हैं, ठीक है। किसी स्ट्रेटेजी बनाई थी और स्ट्रेटेजी के थ्रू उसने बहुत बड़े प्रॉब्लम से रास्ता निकाला, तो रास्ता निकालना बेसिकली यानी मनूवर करना होता है, ठीक है। इसका सिनोनिम क्या होगा? क्लियर करना, डायरेक्ट करना या गाइड करना, है ना। बेसिकली रास्ता निकालना है। एंटोनिम क्या होगा इसका? किसी चीज को स्पॉइल करना या डैश करना, यानी जब रास्ता नहीं निकालोगे तो क्या होगे, कहीं तो भी जाके भिड़ जाओगे, वो नहीं करना है ना, रास्ता निकालना है, ठीक है। आ गया ध्यान में? The word is manoeuvre. Manoeuvre का मतलब है रास्ता निकालना, ठीक, क्लियर हो गया। चले अगले वर्ड पे। Next word we have is gleefully. Gleefully, देखो ग्लीफुली पे ध्यान देना, हम लोग सेंटेंस पढ़ेंगे ग्लीफुली का। They reaffirm their friendship and gleefully accept that the votes are tied. उन्होंने अपनी फ्रेंडशिप को रीअफर्म किया। अफर्म करना मतलब हाँ कहना, रीअफर्म करना मतलब उसको और जोरों से बताना कि नहीं हमारी फ्रेंडशिप अच्छी है, ठीक है। अफर्मेशन यानी हाँ कहना, स्वीकारना, ऐसा होता है। यहाँ पे अफर्म का मतलब है स्वीकारना, रीअफर्म यानी जोरों से स्वीकारना, दैट इज रीअफर्म, ठीक है। दूसरा मेन जो वर्ड है अपना, तो they reaffirm their friendship and gleefully accept that the votes are tied. और उन्होंने ये हंसते हंसते खुशी खुशी एक्सेप्ट कर लिया कि उनके वोट्स टाइड है, ठीक है, टाई हो गया है। तो ग्लीफुली क्या हो गया? ये एक एडवर्ब हो गया, एडजेक्टिव नहीं है, दिस इज एन एडवर्ब, है ना। इसको एल वाई लगा है, ये एडवर्ब है, और एक्सेप्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, विच इज अ वर्ब, ठीक है। तो ग्लीफुली का मतलब क्या होगा? इन एन एग्जुबरेंटली और ट्रायम्फेंटली जॉयफुल मैनर, जिसमें जॉय बहुत ज़्यादा है, खुशी बहुत ज़्यादा है, वो भी जीतने की खुशी या बहुत ज़्यादा खुशी, उसके लिए हम लोग ग्लीफुली यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो इसका सिनोनिम क्या होगा? हैप्पीली, चीयरफुली या मेरीली। खुशी, जैसे एंटोनिम क्या होगा इसका? जिसमें आप खुशी खुशी कोई किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते, एक्सेप्ट तो कर रहे हो पर वो खुशी खुशी नहीं हो रहा है, वो जहाँ इच्छा नहीं है ऐसे कर रहे हो, तो फिर उसको हम क्या करेंगे? तो हम कहेंगे रिलक्टेंटली या अनविलिंगली। तो रिलक्टेंटली या अनविलिंगली ये एंटोनिम हो गए ग्लीफुली के। क्लियर हो गया gleefully? I hope you have understood gleefully, है ना? खुशी खुशी एक्सेप्ट करना, दैट इज ग्लीफुली। चलो let us move on to the next word. The next word that we have is reeling. देखो भाई, रीलिंग का मतलब रील देखने से नहीं है, है ना? रील देखने के आसपास भी नहीं है रीलिंग का मतलब, ठीक है? रीलिंग का मतलब कुछ और है। Let us read the sentence. The boxer punched him in the ear so hard that he started reeling. Boxer ने कान के पास इतनी जोर से मुक्का मारा कि उसने रीलिंग करना शुरू कर दिया। रीलिंग का मतलब क्या है? रीलिंग का मतलब जैसे हिलते डुलते हुए चलना या सीधी तरह से खड़े ना रहते आना, उसको कहते हैं हम रीलिंग। ठीक है, कोई बहुत हिलते डुलते हुए अगर चले तो उसको हम कहेंगे कि ही इज रीलिंग. ठीक है, जैसे शराब ज़्यादा पीने के बाद लोग कर सकते हैं तो उसको रीलिंग कहते हैं। ठीक है, तो रीलिंग क्या हो गया? ये एक नाउन हो गया, है ना। हाँ, क्या मतलब है इसका? To walk moving from side to side, हाँ, इधर से जा रहे हैं, इधर से जा रहे हैं, that is reeling. Looking like you are going to fall, ऐसे कि जैसे आप बस गिरने ही वाले हो, दैट इज रीलिंग. सिनोनिम क्या होगा इसके? डिजी या गिडी। ये दोनों चक्कर आने पे जो होता है ना, जहाँ पे चक्कर आ रहे होते हैं, ऐसा लगता है आदमी बस गिरेगा भी नीचे, तो that is dizzy, feeling dizzy या गिडी या वॉबली, कोई चीज शेक करना, वॉबल होना, शेकी, शेकी भी उसी से रिलेटेड वर्ड है। इसका एंटोनिम क्या होगा? स्टेडी, एकदम सीधा, स्टेडी या अवेयर। ठीक है, किसी चीज के बारे में जब आप किसी चीज पे अनअवेयर होते हो, आपका ध्यान नहीं रहता और अचानक आप शेक करने लगते हो, इसका अपोजिट अवेयर के तौर पे लिया गया है। The word is reeling. Reeling means to shake, wobble, जहां पे बैलेंस सही नहीं है, दैट इज रीलिंग. चलो next, next word we have is truce. Truce, ये ट्रूस ये भी एक नाउन है। क्या सेंटेंस है? A truce was called and the United Nations negotiated a peace treaty.
ट्रीट नहीं होना चाहिए, यहाँ ट्रीटी होना चाहिए। A truce was called and the United Nations negotiated a peace treaty. ठीक है, ट्रूस बुलाया गया मतलब शांति समझौता किया गया, शांति के लिए बात छेड़ी गई कि शांति कर लेते हैं अभी, है ना, लड़ाई झगड़ा बंद करेंगे, उसको कहते हैं ट्रूस। ठीक है, दोनों दो पार्टीज है जो लड़ रही है, ठीक है, बीच में कोई आता है बोल रहा है ठीक है अभी लड़ाई झगड़ा बंद करो, बैठ के बातें करेंगे, तो वो लड़ाई झगड़ा बंद करना that is called as truce. ठीक है, तो वो एक नाउन हो गया। क्या होगा इसका सेंटेंस? एग्रीमेंट बिटवीन एनिमीज और अपोनेंट्स। एनिमीज या अपोनेंट्स के बीच में एग्रीमेंट है किस चीज के लिए? टू स्टॉप फाइटिंग, लड़ाई झगड़ा बंद करना, शांति का प्रस्ताव देना, इसी को हम कहेंगे ट्रूस। ठीक है, इसका सिनोनिम क्या होगा? सीज फायर, है ना। हम हमेशा कहते हैं कि भारत और पाकिस्तान में सीज फायर एग्रीमेंट है। सीज फायर एग्रीमेंट है मतलब हम भी गोली नहीं चलाएंगे, तुम भी गोली नहीं चलाओगे। This is called ceasefire agreement. और इसको मानते हैं वो या नहीं मानते ये आप ही बताना, ठीक। दूसरा क्या होता है? पीस अकॉर्ड। पीस अकॉर्ड का मतलब होता है शांति समझौता। अकॉर्ड का मतलब है समझौता, ये डॉक्यूमेंटेशन होता है जिसके जिसपे दोनों सिग्नेटरीज होते हैं और कहते हैं कि नहीं हम भी शांति बनाए रखेंगे, तुम भी शांति बनाए रखो, लड़ाई झगड़ा कोई नहीं करेगा। ठीक है, दिस इज हो गया पीस अकॉर्ड। इसका एंटोनिम क्या होगा फिर? लड़ते रहो भाई, लड़ते रहना, फाइट एंटोनिम हो गया। वॉर, कॉन्फ्लिक्ट, ये सारे क्या हो गए? ट्रूस के एंटोनिम हो गए। ठीक है, जब दो पार्टीज लड़ रही है, शांति समझौता कराना, इसका मतलब होता है ट्रूस। ठीक है, ट्रूस कराना। ठीक है, चले अगले वर्ड पे। Next word we have is coalition. Coalition, coalition का क्या मतलब है देखेंगे। चलो, coalition, when no party gained an overall majority, a coalition was formed. जब किसी पार्टी को मेजॉरिटी नहीं मिली तो कोएलिशन बनाया गया। मतलब जब मेजॉरिटी नहीं मिलती तो आपको मेजॉरिटी के लिए किसी का साथ लेना पड़ता है, तो जो साथ लेना पड़ता है उसे कहते हैं, साथ आ जाने के बाद जो बनता है उसे कहते हैं कोएलिशन या गठबंधन। तो गठबंधन इज नथिंग बट कोएलिशन। ठीक है, कोएलिशन एक नाउन है, दो चार पार्टियों से मिला हुआ group is called as coalition. समझ गए?
तो कोएलिशन क्या हो गया? एन अलायंस और sorry an alliance of groups working together for mutual benefit. सबका अपना अपना हित है, तो सभी का हित साधने के लिए जो गठबंधन बना है दैट इज कॉल्ड कोएलिशन। समझ गए? गठबंधन जो सबका हित साधने के लिए बना है दैट इज कोएलिशन। इसका सिनोनिम क्या होगा? इसका सिनोनिम होगा अलायंस, यूनियन या पार्टनरशिप। पार्टनरशिप में भी तो वही होता है ना, सबका हित साधना है इसलिए लोग इकट्ठा आते हैं, ठीक है, तो उसको पार्टनरशिप कहते हैं। कोएलिशन यानी ग्रुप्स इकट्ठा आना। एंटोनिम क्या होगा इसका? डिटैचमेंट, दूर होना। इकट्ठा आना, दूर होना, तो दूर होना एंटोनिम हो गया। डिस्कनेक्शन अगेन दूर होना, ठीक है, तो दिस इज कोएलिशन मतलब गठबंधन। चलो next word we have is tenure. Tenure बहुत सिंपल सा अच्छा सा वर्ड है टेन्योर। पहले सेंटेंस पढ़ लेंगे। His tenure as the principal of this college is still remembered as the best period. ठीक है, उनका जो टेन्योर था as the principal of the college, बराबर है। टेन्योर का मतलब उन्होंने जो समय गुजारा है उस पोजीशन पे, वो पोजीशन को कहते हैं हम लोग tenure. The time spent at a particular position, particularly in the position of leadership, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं टेन्योर। ठीक है, तो टेन्योर ये भी एक नाउन हो गया। The holding of an office, किसी ऑफिस में उस जगह पे होना और वो समय गुजारना, that is called tenure. Role और पोजीशन, किसी रोल में किसी पोजीशन में आपने ऑफिस होल्ड करना इज कॉल्ड टेन्योर। हम कहते हैं जैसे जैसे अभी राहुल द्रविड़ ने इंडियन टीम के कोच के पद से उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया, तो हम कह सकते हैं कि Rahul Dravid had a very successful tenure as the coach of the Indian team. तो उनका टेन्योर यानी as the head coach of the Indian team he was extremely successful. ठीक है, इसके सिनोनिम क्या होंगे? होल्ड, टाइटल, ऑक्यूपेंसी या पीरियड। ठीक है, एंटोनिम क्या होगा इसका? वैकेंसी या इनऑक्यूपेंसी। ऑक्यूपेंसी का मतलब है, ऑक्यूपेंसी का मतलब है रहना, इनऑक्यूपेंसी मतलब वहां नहीं रहना, उस पोजीशन पे ना होना, कॉल्ड इनऑक्यूपेंसी। चलो, I hope you have understood tenure. Next word we have is headway. ठीक है, हेडवे। चलो, I have tried to change his mind, मैंने उसका माइंड चेंज करने का बहुत ट्राई किया, but I am not making much headway, पर पर मुझे रिजल्ट नहीं मिल रहा है या कोई प्रोग्रेस नहीं दिख रही है, मैं आगे नहीं बढ़ रहा हूँ, मैं ट्राई कर रहा हूँ पर मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, तो आगे बढ़ पाना इज कॉल्ड हेडवे। ठीक है, हेडवे का हम लोग आ, पहले मीनिंग देख लेंगे। ये भी एक नाउन है, हाँ, मूविंग अहेड और इम्प्रूविंग, ठीक है, आगे चलना, प्रोग्रेस करना, डेवलप करना या रास्ता मिलना, कि कोई चीज करने के लिए रास्ता मिलना यानी हेडवे मिला है, ऐसा हम कह सकते हैं। ठीक है, इसका सिनोनिम क्या होगा? प्रोग्रेस, एडवांसमेंट या इनरोड्स। इनरोड्स यानी रास्ता निकलना, किसी चीज का सॉल्यूशन मिलना, उसे भी हम लोग हेडवे कहेंगे। ठीक है, जैसे they have tried to made inroads, यानी उन्होंने कोशिश की और अब उनको सॉल्यूशन मिल रहा है या वो आगे बढ़ रहे हैं। इसका एंटोनिम क्या होगा? रिग्रेस, पीछे आना, रिट्रीट, पीछे आना, या किसी चीज में कमी होना, डिक्रीज होना, ये भी क्या होंगे इसके एंटोनिम। समझ गए? चले अगले वर्ड पे। तो हेडवे मतलब आगे चलना, प्रोग्रेस। चलो next word, next word is condemn. Condemn, ठीक है, कंडेम का सेंटेंस पढ़ेंगे। The defence minister condemned the attack on the soldiers. The defence minister condemned the attack on the soldiers. तो सोल्जर्स पे जो अटैक हुआ है उसकी डिफेंस मिनिस्टर ने निंदा की है। निंदा करना, इसको हम बोलेंगे कंडेम करना, निंदा करना किसी चीज। जैसे कंडेम का मीनिंग एग्जैक्टली क्या होगा? टू क्रिटिसाइज और एक्सप्रेस स्ट्रॉन्ग डिसअप्रूवल ऑफ, किसी चीज के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग डिसअप्रूवल देना या किसी चीज को क्रिटिसाइज करना, उसको दोषी ठहराना या उसमें गलतियां निकालना, दोष निकालना, तो कहते हैं हम क्रिटिसाइज करना या निंदा करना, उसी का मतलब होता है कंडेम। ठीक है, तो इसके सिनोनिम क्या होंगे फिर? क्रिटिसाइज, ये तो है ही, है ना। किसी को अटैक करना, अटैक ये विथ वेपन्स नहीं होता, this is an attack using words या एक्शंस, या रिप्रिमेंड करना, किसी को डांटना, ये नहीं करना चाहिए, वो भी उसी में आ गया। एंटोनिम क्या हो गया? तारीफ करो किसी की, प्रशंसा करो, प्रेज करना या लॉर्ड करना या अक्लेम करना। ठीक है, तो कंडेम बेसिकली एक वर्ब हो गया, इसलिए यहाँ पे सब करना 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 ऐसे वर्ड्स आ रहे हैं। तो कंडेम का मतलब होता है निंदा करना। ठीक है, इस सेंटेंस में डिफेंस मिनिस्टर ने सोल्जर्स पे जो अटैक हुआ था उसकी निंदा की है। ठीक है, आई होप ये वर्ड क्लियर हो गया होगा। चले अगले वर्ड पे। The next word we have is hasten. ठीक है, हेस्टन ये भी एक वर्ब है, वर्ब ही है। ठीक है, चलो let us read the sentence. Regular exercise will hasten the healing process.
रेगुलर एक्सरसाइज से जो हीलिंग की प्रोसेस है, हीलिंग का मतलब होता है ठीक होना, है ना, जख्म ठीक होना इसको कहते हैं, क्यों, या फिर तबीयत सुधरना इज कॉल्ड हीलिंग। तो regular exercise will hasten healing process. Healing की प्रोसेस क्या होगी? हेस्टन हो जाएगी, यानी स्पीड अप हो जाएगी, फास्ट हो जाएगी। तो हेस्टन का मतलब है किसी चीज में तेजी आना, स्पीड अप होना, फास्ट होना। तो हेस्टन मतलब टू मूव और ट्रैवल हरीडली, बहुत जल्दी से कुछ होना, इसका मतलब होता है हेस्टन। इसका सिनोनिम क्या होंगे? इसके सिनोनिम होंगे रश करना, जल्दी, हरी, स्पीड अप, रन, ये सारे वर्ड जो स्पीड से रिलेटेड सारे वर्ड्स है वो हेस्टन से रिलेटेड आएंगे। एंटोनिम क्या होगा? एंटोनिम क्या होगा इसका? क्रॉल करना या क्रीप करना। क्रॉल करना मतलब रेंगना, क्रीप करना मतलब धीरे धीरे ऐसे जैसे बेल चढ़ती है ना दीवार पे, बस वैसा ही उसे कहते हैं क्रीपर्स। बेल को क्या करते हैं? बेल को क्या कहते हैं? क्रीपर्स। तो बेल चढ़ना किसी दीवार पे यानी क्रीप करना होता है। या लैग, लैग मतलब पीछे रह जाना, बहुत धीरे धीरे कछुए की चाल चलना, उसे कहते हैं लैग करना। ठीक है, तो हेस्टन का मतलब होता है स्पीड, फास्ट, और लैग का मतलब होता है आराम से। समझ गए? चलो नेक्स्ट वर्ड। ओके, तो this was the tenth word that we had to see. ये पैसेज है, ये द हिंदू का आज का एडिटोरियल है, आपको पहले पढ़ना है, फिर हम इस पे चर्चा करेंगे। ठीक है, रीड द पैसेज फर्स्ट।
ठीक, डन। आई होप ये रीड करना हो गया होगा। चलिए अभी let us read it together, साथ में पढ़ेंगे। क्या है टॉपिक का नाम? Old traditions new ties on the importance of India Russia partnership. अभी हमारे प्रधानमंत्री रशिया में हैं, वहाँ पे इनकी मीटिंग वहाँ के जो प्रेसिडेंट है पुतिन, उनके साथ होने वाली है। तो इसी बात पे शायद ये आर्टिकल है। ठीक है, तो let us start reading the article. Prime Minister Narendra Modi's visit to Moscow on Monday reaffirms an old tradition of holding annual summits between India and Russia leaders. क्या है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इनकी जो विजिट है मंडे को, यानी कल की, वो मॉस्को में पहुंचे मंडे, है ना। ये रीअफर्म करता है, रीअफर्म करता है, इसका मीनिंग हम पहले ही देख चुके हैं। रीअफर्म करना मतलब क्या? ये जोरों से स्वीकारना या पूरी ताकत से इसको स्वीकारना। हम ये स्वीकार करते हैं दोनों, कौन? इंडिया और रशिया। एन ओल्ड ट्रेडिशन, बहुत पुरानी परंपरा है हमारी, ट्रेडिशन का मतलब होता है परंपरा, of holding annual summits. Annual summits मतलब एनुअल मीटिंग, द्विपक्षीय चर्चा, बायलैटरल टॉक जहां होती है, मीटिंग्स जहां होती है हाई लेवल की। देखो समिट का मतलब होता है हाई लेवल मीटिंग्स, जहां पे हेड्स ऑफ द स्टेट मिल रहे हो, दैट इज कॉल्ड समिट। ठीक है, annual summit between India and Russia leaders, ये बहुत पुरानी परंपरा रह चुकी है। With Russia His first choice for a bilateral visit in his third tenure, he also breaks a tradition that Indian prime ministers travel to neighboring countries on their first standalone visits. क्या कहा है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी रशिया जब गए तो क्या हुआ? With his Russia, with Russia his first choice for bilateral visit. किसी कंट्री में जाने की ये जो बायलैटरल विजिट है, किसी कंट्री में विजिट करने का और पहली बार विजिट करने का, इस टेन्योर में इन्होंने रशिया को चुना। इससे पहले क्या होता था, जो पुरानी ट्रेडिशन थी जिसने उन, जिसे इन्होंने ब्रेक किया, he also breaks a tradition. इन्होंने एक ट्रेडिशन को ब्रेक किया है। कौन सी ट्रेडिशन को ब्रेक किया? That Indian prime ministers travel to neighbouring countries. हमारे प्रधानमंत्री जब भी इलेक्शन जीत के आते थे या कोई भी जीत के आता था और प्रधानमंत्री बनता था, तो अगर वो कहीं भारत के बाहर कहीं दौरे पे जा रहा है तो वो पहले नेबरिंग कंट्रीज में जाता था। पर इस बार प्रधानमंत्री मोदी ने कुछ अलग किया है। क्या अलग किया है? जब उनका 4 जून को रिजल्ट आए और ये डिसाइड हुआ कि वो प्रधानमंत्री बनेंगे, तो प्रधानमंत्री बनने के बाद ये उनका पहला भारत के बाहर का दौरा है। और भारत के बाहर का ये जो पहला दौरा है ये किसी नेबरिंग कंट्री में ना होते हुए सीधा रशिया में है। ये एक अलग चीज हुई है, ठीक है। Neighbouring countries on their first standalone visit in a tenure, indicating, और इससे क्या इंडिकेट हो रहा है, मतलब क्या दिख रहा है, indicating the importance of the India Russia partnership. इससे ये बात सामने आ रही है कि इंडिया और रशिया की पार्टनरशिप कितनी इंपॉर्टेंट है, कितनी महत्वपूर्ण है। The twenty second India Russia annual summit, ये 22वां समिट है इंडिया और रशिया के बीच में, हैज अनदर फर्स्ट, यानी इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पहली बार हो रही है। पहली तो चीज़ हमने देख ली कि प्रधानमंत्री, हमारे देश के प्रधानमंत्री वो इलेक्शन जीत के आने के बाद पहली बार रशिया गए, तो this is the first thing, neighbouring country ना जाते हुए रशिया गए, this is the first thing. और बाकी भी ऐसे कुछ फर्स्ट थिंग्स है, वो कौन से है? The first, Modi Putin meet since the Ukraine war. दूसरा कौन सी चीज हो रही है पहली बार? ये इन दोनों की पहली मुलाकात है रशिया यूक्रेन वॉर शुरू होने के बाद की, ठीक है। द ट्वेंटी फर्स्ट समिट, यानी पिछला समिट, जो पिछली मीटिंग हुई थी वो, the twenty first summit was in Delhi in December 2021। 2021 में ये दिसंबर में पिछली मुलाकात इनकी हुई थी, just before Russian president Vladimir Putin launched special operations on the Ukraine.
है ना। यानी दिसंबर 2021 में इनकी पहली आखिरी मीटिंग हुई थी और इस मीटिंग के बिल्कुल बाद ही व्लादिमीर व्लादिमीर पुतिन, व्लादिमीर जेलेंस्की है, व्लादिमीर पुतिन जो रशिया के प्रेसिडेंट है, उन्होंने यूक्रेन पे स्पेशल ऑपरेशन लॉन्च किया था। आखिरी मीटिंग जब हुई थी उसके बाद, तो वॉर शुरू होने के बाद की ये पहली मीटिंग है, ठीक है। सिंस देन, उसके बाद यानी 2021 के बाद, since then the two leaders have met just once. ये दोनों लीडर्स एक बार मिल चुके हैं। कहां पे? At the SCO summit. SCO यानी एससीओ का मतलब होता है Shanghai cooperation organisation. Shanghai cooperation organisation ये एक संस्था है जहां पे चाइना, रशिया, इंडिया ये सारे इसके पार्ट्स हैं। तो ये पार्ट्स है मतलब ये सारे इनके हिस्सेदार कहेंगे हम। तो ये सारे इकट्ठा एक मीटिंग में हिस्सा लेते हैं। तो वहाँ पे रशिया के प्रेसिडेंट और भारत के प्राइम मिनिस्टर ये दोनों मिले थे। लेकिन वन ऑन वन जो चर्चा होती है कि जहाँ पे हमारे प्रधानमंत्री रशिया गए या रशिया के प्रधानमंत्री भारत में आए, ये मीटिंग आखिरी 2021 में हुई थी। ये किसी तीसरी जगह होने वाली मीटिंग की बात है। कहाँ हुई थी? The SCO summit in Uzbekistan, Uzbekistan में हुई थी। Where Mister Modi had stated that, जहां पे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इन्होंने कहा था, क्या कहा था? Stated that this was not the era of war. उन्होंने रशियन प्रेसिडेंट को यह कहा था कि वॉर को रोकना चाहिए क्योंकि अब ये जो समय है, ईरा है, it is not era of war. Russia's growing dependence on China, Russia भी अभी बहुत सारी चीज़ों के लिए चाइना पे निर्भर है। तो Russia's growing dependence of China as a result of the war is also a concern for India given tensions over the LAC. Russia का जो डिपेंडेंस चाइना पे बढ़ रहा है, क्योंकि रशिया कंटिन्यूअसली अभी दो से ज़्यादा सालों के लिए वॉर में अटका हुआ है, तो इसलिए अब उसकी डिपेंडेंसी चाइना पे बहुत ज़्यादा हो रही है। ये भी इंडिया के लिए एक कंसर्न है। कंसर्न मतलब चिंता का विषय। तो भारत के लिए ये भी एक चिंता का विषय है। क्यों? क्योंकि भारत और चाइना के बीच में जो बॉर्डर है उसे कहते हैं एलएसी, है ना। तो एलएसी पे जो भारत और चाइना के बीच में टेंशन है, उस हिसाब से रशिया का चाइना पे बढ़ता हुआ बढ़, रशिया की चाइना पे बढ़ती हुई निर्भरता, ये भारत के लिए चिंता का विषय है। ठीक है, चले अगले पार्ट पे चलेंगे।
एलएसी का फुल फॉर्म पता है? एलएसी मतलब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ठीक है। एक होता है LOC line of control, LAC line of actual control, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अभी आपको ये पार्ट पढ़ना है। चलो स्टार्ट रीडिंग, ठीक, डन।
अगर ऐसा कभी होता है कि मैं जल्दी आ जाता हूँ वापस, तो आप पॉज करके थोड़ा सा पीछे जाके फिर से रीड कर लिया करो, क्योंकि अगर मैंने रीड करने के लिए वीडियो में बहुत समय दिया तो वीडियो का लेंथ बहुत बढ़ जाता है। ठीक है, चलो let us now start reading this part. क्या है इसमें? While there will be a scheduled framework of talks, यानी वैसे जब दो प्रधानमंत्री और भारत के प्रधानमंत्री और वहाँ के प्रेसिडेंट जब बात करेंगे तो वहाँ पे कोई शेड्यूल्ड फ्रेमवर्क होगा, यानी मुद्दे पहले से डिसाइडेड होंगे कि कौन से बात पे चर्चा होनी है, है ना। ऐसे ही तो नहीं होगा कि आओ चले मिले कुछ भी बात करेंगे, ऐसा नहीं होगा, कोई मुद्दे डिसाइडेड होंगे। तो while there will be a scheduled framework of talks, framework का क्या मतलब होता है कि सिस्टमेटिकली मुद्दों की मुद्दों को रखा जाएगा और उसी चौखट में सारी बातचीत होगी, चौखट के बाहर की बातचीतें नहीं होती इसमें, है ना। Framework of talks on bilateral issues, bilateral issues मतलब द्विपक्षीय, यानी दोनों कंट्रीज में जो इश्यूज है वो कौन से कौन से हैं। पहला तो ट्रेड, यह सबसे इंपॉर्टेंट इशू होता है, एंड एनर्जी रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है रशिया यूक्रेन वॉर के बाद, space cooperation for Gaganyaan and declining but substantial defence supplies, है ना, क्योंकि हम रशिया से काफ़ी सारे डिफेंस सप्लाईज भी लेते हैं, भले ही वो डिक्लाइनिंग है, कम हो रहा है, डिक्लाइन मतलब कम होना, बट सब्सटैंशियल डिफेंस सप्लाईज। अभी आपने सुना होगा कल की या सॉरी परसों की न्यूज़ है जिसमें भारत और रशिया ये दो कंट्रीज में एक जॉइंट वेंचर है जिसने A K two zero three rifles, पैंतीस हजार राइफल्स डिफेंस मिनिस्ट्री को दी है, है ना, थर्टी फाइव थाउजेंड राइफल्स। तो हम काफ़ी सारा डिफेंस में कोऑपरेशन करते हैं दोनों countries, Russia and India. There will also be an opportunity to take stock of war in Ukraine, और इसी बातचीत के बहाने से यूक्रेन में रशिया का अभी क्या स्थिति है ये भी भारत को पता चलेगा। Apart from its impact and western sanctions on global security, इसका इम्पैक्ट क्या है, ये यूक्रेन के वॉर का इम्पैक्ट क्या है, एंड वेस्टर्न सैंक्शंस, सैंक्शंस का मतलब होता है निर्बंध, है ना। जब रशिया ने यूक्रेन का इन्वेजन किया या यूक्रेन में वॉर के लिए रशिया की फोर्सेस उतरी, तो बहुत सारी वेस्टर्न कंट्रीज ने निर्बंध लगाए रशिया पे कि हम रशिया से तेल नहीं खरीदेंगे, हम रशिया के साथ ट्रेड नहीं करेंगे, तो इनको कहा जाता है सैंक्शंस। इन्होंने तो हमको भी बोला था कि आप भी तेल मत खरीदो, लेकिन हमने कहा कि नहीं भाई, हमारे डेढ़ सौ करोड़ की जनता है, इनकी ऑयल की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, हम ऑयल तो रशिया से खरीदेंगे, ठीक है। तो इनको कहते हैं वेस्टर्न सैंक्शंस, यानी निर्बंध लगाना। On global security and shortages of food, fuel and fertilizers. इसका इंपैक्ट काफ़ी सारी चीज़ों पे होगा, क्योंकि सैंक्शंस लग गए तो क्या होगा, फूड की शॉर्टेज हो जाएगी जो रशिया से आता है, फ्यूल की शॉर्टेज हो जाएगी क्योंकि फ्यूल भी काफ़ी सारा रशिया से आता है, और फर्टिलाइजर्स वो तो यूक्रेन से भी काफ़ी सारा आता है, है ना। तो ये सारी चीज़ों का शॉर्टेज हो जाएगा। India has been worried about its fallout on defence deliveries and spares from Russia. लेकिन भारत की सबसे बड़ी चिंता ये है कि इसकी वजह से भारत को जो डिलीवरीज मिलने वाली थी, कौन सी डिलीवरीज? डिफेंस डिलीवरीज, यानी जो डिफेंस की चीजें भारत को मिलने वाली थी, एंड स्पेयर्स, उसमें कहीं कमी ना आ जाए, है ना। अगर उसमें कमी आ गई तो फिर भारत की सिक्योरिटी के लिए वो बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह रहेगा। While an attempt to make in India has made headway, है ना, भले ही हम ये कहते हैं while an attempt to make in India, यानी मेक इन इंडिया ये जो सरकार का प्रयत्न चल रहा है उसमें हेडवे मिला है। हेडवे मिला है मतलब हमने हेडवे अभी देखा थोड़ी देर पहले, हेडवे मतलब प्रोग्रेस। तो भले ही मेक इन इंडिया में प्रोग्रेस हुआ है, पर जैसे रशियन असॉल्ट राइफल्स है, जैसे मैंने अभी कहा A K two thousand three, thirty five thousand A K two thousand, A K two zero three की राइफल्स हमने ली है two thousand two hundred three. And the India Russia BrahMos missile, India और रशिया ने ब्रह्मोस मिसाइल पे जो साथ में काम किया है वो, है ना। हेडवे भले ही हमको मेक इन इंडिया में मिला है, पर concerns over the reliability of supplies and the payments issue will need discussion. हमें मेक इन इंडिया में सक्सेस मिला है पर अभी उतना नहीं है, इसलिए हमें अभी भी चिंता है। कंसर्न का मतलब चिंता, ये भी पहले देख चुके हैं हम word. Over the reliability of supplies, reliability क्योंकि रशिया अगर यूक्रेन के साथ वॉर कर रहा है, वॉर लड़ रहा है, तो वो हमारी डिफेंस की नीड्स पूरी करेगा या अपने वॉर में ध्यान देगा। तो उन्होंने अगर अपने ध्यान, अपने वॉर में ध्यान देना ज़्यादा शुरू कर दिया तो हमारी डिफेंस के सप्लाईज पे उसका इम्पैक्ट होगा, बुरा इम्पैक्ट होगा, राइट। तो इस पे डिस्कशन ज़रूरी है। एंड पेमेंट इश्यूज, पेमेंट के भी बहुत इश्यूज हैं। इश्यूज हैं मतलब हमने कहा है कि पेट्रोलियम के लिए हम लोग रुपए में पेमेंट करेंगे, तो ये चीज़ भी उन्होंने एक्सेप्ट की है ना। तो ये सारी चीज़ों पे डिस्कशन करना पड़ेगा, will need discussion. New Delhi is concern, New Delhi मतलब भारत सरकार, क्योंकि वो दिल्ली से चलती है इसलिए भारत सरकार के लिए यहाँ पे न्यू दिल्ली ये वर्ड यूज किया है। New Delhi is concern over Indian recruitments by the Russian army is another issue, officials indicate. ये भी एक इशू है जो चर्चा में था। कौन सा इशू है ये?
ऐसी न्यूज़ थी कि भारत के कुछ लोगों को वहाँ पे नौकरी देने के, नौकरी देने का झांसा देके रशिया में बुलाया जाता है और एक बार वो वहाँ रशिया में पहुँचते हैं तो उनका फिर पासपोर्ट जब्त कर लिया जाता है और उन्हें कहा जाता है कि तुम्हें अगले छः महीने या एक साल या उससे ज़्यादा समय भी अगर होगा तो तुम्हें रशिया की तरफ से यूक्रेन में जाके वॉर में लड़ना पड़ेगा एक सोल्जर की तरह। ये व्यक्ति वहाँ बिजनेस करने गया है या नौकरी पाने गया है और उसे रशिया की ओर से लड़ाई में उतरना पड़ रहा है। तो ऐसे कुछ भारतीयों के नाम सामने आए, तो ये भी भारत सरकार इस पे भी ध्यान दे रही है कि इस पे भी बात करें और उन लोगों को वॉर में से निकाल के हिंदुस्तान वापस लेके आए। ठीक है, तो ये भी एक इशू रहेगा चर्चा में। ठीक, नेक्स्ट, अबव ऑल, इन सबसे ऊपर, Mister Modi's visit sends a geopolitical message given the contrast to another summit. Narendra Modi की ये जो विजिट है ये एक जियोपॉलिटिकल मैसेज भी भेज रही है। जियोपॉलिटिकल मैसेज मतलब आ, पूरी दुनिया की पॉलिटिक्स के हिसाब से भी एक मैसेज भेज रही है। किसको और या किस कॉन्टेक्स्ट में? गिवन द कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्ट मतलब अपोजिशन, उल्टा, गिवन द कॉन्ट्रास्ट, इधर कुछ है इधर कुछ है, ऐसे given the contrast to another summit. अब ये और एक समिट हो रही है फिर से, ऐसी मीटिंग जहां पे हेड्स ऑफ द स्टेट मिल रहे हैं, प्रेसिडेंट्स, प्राइम मिनिस्टर्स, ये लोग मिल रहे हैं। समिट कहाँ? इन वॉशिंगटन। वॉशिंगटन में एक समिट हो रही है, कौन सी है? ऑन ट्यूसडे, मतलब आज, US president Joseph Biden, Joe Biden हम कहते हैं शॉर्ट में, US president Joe Biden will welcome leaders of NATO, है ना, नेटो के लीडर्स को उन्होंने वेलकम किया है, बुलाया है मीटिंग के लिए। तो यहाँ पे एक यूएस में वॉशिंगटन में मीटिंग हो रही है, समिट हो रहा है, और ये दूसरा जहाँ पे रशिया और इंडिया एक मीटिंग कर रहे हैं। तो नेटो की सारी कंट्रीज आई है। नेटो का मतलब क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, बराबर है। तो ये अटलांटिक ओशन के अगल बगल में जितनी भी कंट्रीज है वो सारी आ गई। ठीक, for the trans Atlantic groupings seventy fifth anniversary, यानी नेटो के जितने भी मेंबर कंट्रीज है वो सारे मेंबर कंट्रीज इनकी पचहत्तरवीं सालगिरह, किसकी? नेटो की पचहत्तरवीं सालगिरह सेलिब्रेट करने के लिए, या हाँ नेटो की सेवेंटी फिफ्थ सालगिरह सेलिब्रेट करने के लिए सब मिल रहे हैं, और इसके लिए जो बाइडन ने उनको वेलकम किया है, बुलाया है। तो एक तरफ एक तरफ नेटो जो रशिया यूक्रेन में यूक्रेन की साइड ले रहा है, और दूसरे साइड है रशिया जहां पे एक समिट चल रही है जहां पे भारत के प्रधानमंत्री पहुंचे हैं। तो इससे एक जियोपॉलिटिकल मैसेज भी जाता है कि हमारे हम कौन सी साइड ले रहे हैं। ठीक है, हम वैसे किसी की साइड नहीं ले रहे हैं, फिर भी एक मैसेज तो जाता ही है। ठीक है, अब आपको ये आखिरी पार्ट पढ़ना है, रीड द लास्ट पार्ट। ठीक, चलो। ठीक, डन, चले आगे। चलो, वो क्या है अभी?
With Ukrainian President Volodymyr Zelensky, Volodymyr Zelensky ये यूक्रेन के प्रेसिडेंट है, है ना, and Indo Pacific leaders who are part of the Western sanctions present, it will be a show of strength. It will be a show of strength मतलब वहां पे वो जो मीटिंग की बात कर रहे हैं हम, जो समिट की बात कर रहे हैं, जहां पे नेटो के सारे मेंबर्स मिल रहे हैं, तो वहां पे कौन कौन रहेगा? यूक्रेन के प्रेसिडेंट रहेंगे Volodymyr Zelensky, and Indo Pacific जो कंट्रीज हैं वहां के लीडर्स रहेंगे, जो ये जो वेस्टर्न सैंक्शंस यानी वेस्टर्न कंट्रीज ने जो सैंक्शंस लगाए उनमें इनकी भी हिस्सेदारी है, या वो भी कंट्रीज है जिन्होंने सैंक्शंस लगाए वो भी है, और जो इनका साथ दे रहे वो कंट्रीज भी है, है ना। तो ये सारे इकट्ठा मिलेंगे तो क्या रहेगा? It will be a show of strength. ये उनकी ताकत दिखाने का एक मौका उनके पास है जो वो करेंगे। Supposed to demonstrate Russia's isolation, और ये भी दिखाने की कोशिश करेगी कि हम सब एक साइड है और रशिया अकेला है, ठीक है, Russia is alone and it is in isolation. Isolation मतलब सेपरेट, अलग। Mister Modi has attempted a balance with his presence at the G seven summit. हमारे जो प्रधानमंत्री हैं इन्होंने एक बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश की है। कैसे बैलेंस मेंटेन किया है? अभी भले ही वो रशिया गए हैं, ऑयल भी रशिया से इंपोर्ट कर रहे हैं, पर उन्होंने प्रेजेंस भी दी थी जी सेवन समिट में। जी सेवन समिट में सारे ऐसे कंट्रीज थे जो नेटो के मेंबर्स है, नेटो के मेंबर्स है। आउटरीच इन इटली, है ना, जी सेवन समिट में वो पहुंचे थे, outreach in Italy last month. G seven summit कहाँ हुई थी पिछले महीने? इटली में हुई थी, है ना। एंड मीटिंग मिस्टर जेलेंस्की, और वहां उन्होंने जेलेंस्की से मीटिंग भी की थी। And later sending an official delegation to the peace conference in Switzerland. और उसके बाद में स्विट्जरलैंड में कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसका नाम है पीस कॉन्फ्रेंस, वहां पे भी भारत के प्रतिनिधि पहुंचे थे, यानी एक प्रतिनिधि मंडल ही पूरा गया था। The government has also shown its enduring commitment to traditional ties with Russia. और दूसरी साइड सरकार ने ये भी पूरी कोशिश की है कि हमारे जो पारंपरिक रिश्ते हैं रशिया से वो भी उसी लेवल पे मेंटेन्ड रहे। Traditional ties with Russia that stem from the 1971 Soviet Union Peace and Friendship Treaty. Soviet Union Peace and Friendship Treaty जो 1971 में हुई थी, और उसके बाद रशिया ने भारत की जो इकहत्तर के वॉर में हेल्प की थी, मदद की थी, उसी वक्त से हमारे और रशिया के संबंध बहुत अच्छे हैं। तो ये वहाँ से स्टेम होते हैं, यानी उसकी वजह से है। तो स्टेम फ्रॉम का मतलब होता है किसी चीज़ से निकला हुआ, यानी किसी कोई पहले चीज़ हुई उसका रिजल्ट अभी ये मिला है, का मतलब है तो स्टेम फ्रॉम। तो traditional ties with Russia that stem from the 1971 Soviet Union peace and friendship treaty. By refusing to condemn, condemn मतलब मैंने कहा निंदा, है ना, कंडेम का मतलब होता है निंदा करना, हमने ये वर्ड पहले ही देखा है। तो हमने रिफ्यूज कर दिया निंदा करना, ये हमने रिफ्यूज किया। किस चीज की निंदा करना रिफ्यूज किया? By refusing to condemn the war, कौन सा? रशिया यूक्रेन वॉर को हमने निंदा नहीं की है कहीं रशिया की। At the UN and other multilateral forums, जहां जहां ये बात हुई है कि सबने मिलके रशिया को आइसोलेट करना चाहिए, वैसा इंडिया ने डायरेक्टली रशिया की कहीं निंदा नहीं की है। हमने हमेशा यही कहा है कि वॉर बंद हो, वॉर रुकना चाहिए, हम शांति के पक्ष में हैं। This is what India stand has been. While continuing to engage with Russia bilaterally, हाँ, हमने अलग अलग मौकों पे रशिया का साथ दिया है, एंगेज किया हमने रशिया के साथ bilaterally, and at groupings such as the SCO, BRICS and the G20. Bilaterally हमने जहां पॉसिबल हो सका वहां रशिया के साथ संबंध अच्छे बनाए रखे हैं, फिर चाहे वो Shanghai corporation organisation cooperation organisation हो या ब्रिक्स हो, जहां पे ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, ये पांच कंट्रीज मेन है, या फिर जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी, जैसे भी पिछले साल जी ट्वेंटी की हमने मेज़बानी की थी, हम प्रेसिडेंट थे, वहाँ पे भी हमने रशिया को इनवाइट किया था। उस समय पे रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ये नहीं आ पाए थे, लेकिन उन्होंने अपने प्रतिनिधि को भेजा था। All eyes during Mister Modi's visit will be then will then be on how he uses India's particular, है ना, तो सारी नजरें इस चीज पे रहेगी कि भारत के प्रधानमंत्री इस चीज को कैसे यूज करते हैं कि इंडिया किस चीज को, India's particular multipolar unaligned perch. ये देखो यहाँ दो वर्ड्स, तीन वर्ड्स है बस। मल्टीपोलर, मल्टीपोलर का मतलब होता है दोनों ध्रुव पे काम करना। एक ध्रुव है यूएस वाला, एक ध्रुव है रशिया वाला, है ना। ध्रुव है मतलब पोल्स है, ये एक पोल हो गया, ये दूसरा पोल हो गया, ये दोनों तो फिलहाल पोल्स ही हो गए ना, एक नॉर्थ है एक साउथ है, ऐसे टाइप में। नॉर्थ है साउथ है मतलब लोकेशन के हिसाब से नहीं, इन दोनों का पट्टा नहीं है, ये दोनों कभी साथ में नहीं आ सकते, है ना। तो रशिया अलग चल रहा, यूएस अलग चल रहा, इन दोनों के बीच में की तो लड़ाई है सारी। तो हम दोनों के साइड में हैं, हम यूएस से भी अच्छे संबंध बना रहे हैं, रशिया से भी अच्छे संबंध बना रहे हैं, ठीक है। तो मल्टीपोलर, अनअलाइंड, अनअलाइंड का मतलब है हम किसी के ट्राई, किसी के तरफ नहीं जा रहे, हमारा झुकाव किसी के तरफ नहीं है, हम कह रहे हैं हमको जिससे जो फायदा होगा हम लेंगे, ठीक है। आपको हमारे साथ आना है या नहीं आना है आप डिसाइड करो।
ठीक है, तो मल्टीपोलर अनअलाइंड पर्च्ड, पर्च मतलब होता है पर्च, पर्च मतलब होता है किसी पक्षी का रहना ठहरना, उसको हम कहते हैं पर्च, है ना। तो हमारा भी पर्च, हमारा भी ठहराव वैसा ही है, हम ना इधर झुक रहे ना इधर झुक रहे, कहीं नहीं झुक रहे हम, हम तो बस हमारी जगह पे सही है। To further the cause of dialogue and diplomacy, और हमारा यही कहना है कि डिप्लोमेसी चलती रहे, बातचीत चलती रहे, लड़ाई झगड़े से कुछ नहीं होगा। And help hasten an end to the conflict that has divided the world. और हेस्टन करे, हेस्टन करे मतलब स्पीड अप करे इस चीज को कि ये कॉन्फ्लिक्ट एंड हो, है ना, ये लड़ाई झगड़ा एंड हो जिसने पूरी दुनिया को दो भागों में बांट के रखा है, उससे हमें छुटकारा मिले, इसका प्रयास भारत कर रहा है। ठीक है, तो आई होप पूरा पैसेज समझ में आ गया होगा। चलो अब ये क्वेश्चंस है आपके लिए जिसके आंसर्स आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। कौन सा क्वेश्चन है? The first question for you is, according to the passage which of the following is considered as a break in tradition by an Indian prime minister. Bharat के प्रधानमंत्री द्वारा कौन सी ट्रेडिशन में ब्रेक किया गया है? ये रशिया विजिट के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है कि रशिया विजिट के कॉन्टेक्स्ट में कौन से ट्रेडिशन में, कौन सी परंपरा में ब्रेक हुआ है। ऑप्शंस आपके पास है, नीचे के ऑप्शन से आंसर देना है। Second question is, according to the passage where did Modi Putin meet after the beginning of Russia Ukraine war? Russia Ukraine war शुरू होने के बाद भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन कहाँ मिले थे, ये आपको बताना है। तीसरा, अभी की मीटिंग से पहले, हाँ, which of the following word has closest meaning to the word headway? Headway ये वर्ड को हमने देखा है, आपको बताना है इसका सिनोनिम नीचे दिए गए पांच वर्ड्स में से कौन सा है। अगला क्वेश्चन है, which of the following options has the same meaning as the phrase in the bold in the sentence given below? Phrase है स्टेम फ्रॉम, आपको स्टेम फ्रॉम का मतलब क्या है वो बताना है। और आखिरी थोड़ा सा जनरल नॉलेज वाला क्वेश्चन, नेटो में टी का मतलब क्या होता है? एन ए टी ओ में एन में टी का मतलब क्या है ये आपको बताना है। ठीक है, और finally we have some questions on grammar, पांच very easy questions, very easy, these are very easy. चलो शुरू करेंगे। She is a great cook, has her own blog on YouTube and was followed by 1 lakh viewers.
आपको आंसर मिल गया? पढ़ो एक बार फिर से, निकालो आंसर क्या है तो बताओ। She is a great cook, has her own blog on YouTube and was followed by 1 lakh viewers. देखो क्या है यहाँ, she is a great cook present tense, has her own blog on YouTube present tense, अचानक से एंड के बाद यहाँ वॉज आ गया पास्ट टेंस। अचानक से टेंस कैसे क्या बदल गया भाई? एक ही तो सेंटेंस है ना, क्योंकि एक ही सेंटेंस है ये, है ना, क्योंकि she is a great cook, कौन सब्जेक्ट सबका कौन है? She. Who has a blog on YouTube? She has a blog. Who was followed चल सकता है क्या फिर? नहीं, टेंस बदलना पड़ेगा, वॉज के जगह क्या करना पड़ेगा? इज पूरा सेंटेंस प्रेजेंट टेंस में है, तो who is followed by 1 lakh viewers, she is followed by 1 lakh viewers. ठीक है, समझ गए? Question 2, last evening my friend tells me the funny joke that I have ever heard. मिला कुछ? देखो पढ़ो फिर से। Last evening my friend, last evening बोले तो कल, माय फ्रेंड टेल्स मी कैसे हो सकता है? अगर ये लास्ट इवनिंग की बात है तो यहाँ टेल्स आ ही नहीं सकता, टेल्स बोला तो प्रेजेंट टेंस हो गया ना, और अगर कल की बात है तो वो टेंस प्रेजेंट नहीं हो सकता, पास्ट होना पड़े, पास्ट करना पड़ेगा। तो last evening my friend told me, last evening my friend told me the funny joke that I have ever heard. चलो question 3, this summer I have met down a lot of interesting people. मिला कुछ? अभी यहां क्या बोला है? दिस समर, ये समर यानी प्रेजेंट वाली बात हो रही है ना, तो I have heard, I have, I have is okay. अब यहां पे कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं। आई हैव मेट, डाउन की कोई जरूरत नहीं है। You can not meet down someone, you can meet someone, बरोबर है। तो this summer I have met a lot of interesting people, इस समर में बहुत सारे इंटरेस्टिंग पीपल से मिला हूं, ठीक, तो डाउन की कोई जरूरत नहीं है। Question 4, does an English examination begin at 10 o'clock?
Does an English examination begin at ten o'clock? What do you think is the answer? क्या आंसर है बताओ, कहाँ गलती है? देखो इंग्लिश ये एक सब्जेक्ट के तौर पे यहाँ लिया गया क्योंकि इंग्लिश की एग्जामिनेशन है। अब इंग्लिश ये प्रॉपर नाउन है, उसको एक या अनेक नहीं लग सकता। कभी ऐसा सुना है क्या एक इंग्लिश अच्छा है? नहीं, यहाँ पे एन का मतलब होता है एक, अ का मतलब होता है एक। कभी अ मैथ्स, एक मैथ्स या एक इंग्लिश, तो यहाँ पे एन इंग्लिश नहीं हो सकता। सिर्फ इतना है, does English examination begin at ten o'clock, क्या इंग्लिश की एग्जामिनेशन दस बजे शुरू होगी? क्या एक इंग्लिश की एग्जामिनेशन गलत है, फिर एक इंग्लिश नहीं हो सकता। एन इंग्लिश का मतलब होता है एक इंग्लिश, सीधा सीधा ऐसा लिया करो, बहुत जल्दी आर्टिकल समझ में आ जाएंगे। Question five, I use to going for a morning walk when I was living in Dehradun. I use to going for a morning walk when I was living in Dehradun. तो यूज टू का मतलब होता है, यूज टू कब यूज करते हैं हम लोग? यूज टू हम लोग यूज करते हैं आदत के लिए। अब ये सेंटेंस है पास्ट टेंस में, देखो यहाँ पे भी वॉज दिया है, तो पहले तो तुमको इसको पास्ट में लेना पड़ेगा, तो करना पड़ेगा आई यूज्ड टू, और टू जब यूज करते हैं ना हम लोग तो टू के साथ कभी भी वी वन लगेगा, तो I use to go for a morning walk when I was living in Dehradun. ठीक है, तो गो यहाँ पे वर्ब है, इसलिए ये टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हमेशा रखना है हम, समझ गए? तो this is what I had today for you people. I hope ये जो इतना बड़ा आर्टिकल आज हमने पढ़ा पूरा समझ गया होगा। क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं, ठीक है? तो आज यहीं रुकेंगे। Thank you very much.